जिस रावण से सारा संसार खौफ खाता था, वह रावण भी तीन ऐसे योद्धा थे जिनसे डरता था। भगवान राम के अलावा केवल दो ही योद्धा ऐसे थे जो रावण को मृत्यु के हवाले कर सकते थे। रावण इतना शक्तिशाली था कि उसको मारने के लिए स्वयं भगवान को जन्म लेना पड़ा। लेकिन भगवान राम के अलावा हनुमान जी और बाली रावण का वध आसानी से कर सकते थे। हनुमान जी तो इतने ज्यादा शक्तिशाली थे कि वे चाहते तो आपने खुद से ही रावण का वध कर सकते थे, परंतु उन्होंने ऐसा नहीं किया क्योंकि उन्हें प्रभु राम का आदेश नहीं था। दूसरा था बाली, जिसे ब्रह्मा जी ने वरदान दिया था कि वह जिसके साथ भी युद्ध करेगा उसकी आधी ताकत बाली में आ जाएगी। एक बार रावण बाली से युद्ध करने के लिए पहुंच गया था। बाली उस समय पूजा कर रहा था। रावण बार बार बाली को ललकार रहा था, जिससे बाली की पूजा में बाधा उत्पन्न हो रही थी। जब रावण नहीं माना तो बाली ने उसे अपनी बाजू में दबाकर चार समुद्रों की परिक्रमा की थी। बाली बहुत शक्तिशाली था और इतनी तेज गति से चलता था कि रोज सुबह सुबह ही चारों समुद्रों की परिक्रमा कर लेता था। इस प्रकार परिक्रमा करने के बाद सूर्य को अर्घ्य अर्पित करता था। जब तक बाली ने परिक्रमा की और सूर्य को अर्घ्य अर्पित किया, तब तक रावण को अपने बाजू में दबाकर ही रखा था। अगर वह चाहता तो रावण को मार सकता था, फिर भी रावण को अपने आप पर इतना घमंड था। यही घमंड रावण का मौत का कारण बना। जानकारी कैसी लगी कमेंट करें, साथ में जय श्री राम लिखना ना भूले।